Hello everyone, moody foody by hema में आप लोगों का स्वागत है। दो दिन से मैं आप लोगों के साथ मीठे की रेसिपी शेयर कर रही थी, तो मैंने सोचा आज शेयर की जाए कुछ तीखी और खट्टी रेसिपी, चटपटी रेसिपी, जिसके लिए मैंने ये लिए हैं करौंदे। इस तरह के आते हैं, इनको बीच में से धो के अच्छे से बीच में से कट कर लेना है और ये इसके बीज हैं उसे आप नाइफ़ की हेल्प से निकाल लेंगे। और सारे करौंदों को मैंने इसी तरह कट करके रख रखा है, लेकिन इसका मज़ा मिर्ची के साथ है क्योंकि ये थोड़े खट्टे होते हैं। और ग्रीन कलर के भी आते हैं करौंदे और रेड कलर के भी आते हैं। मैंने रेड कलर के लिए, आपको जो अवेलेबल मिले वो आप ले सकते हैं। जब ये मौसम चेंज होता है गर्मियों से सर्दियों का, तो सब्जी खाने का कोई मन नहीं करता। उस मौसम में ये चटपटे से तीखे से करौंदे बना लिए जाते हैं, तो दाल के साथ खाओ तो कुछ सब्जी की ज़रूरत नहीं होती और अच्छे लगते हैं। मिर्ची को भी मैंने कट कर लिया था मीडियम मीडियम साइज़ में। अब आपकी चॉइस है, आप लंबे में कट करिए, छोटे में कट करिए, उससे जितने आपको पीस साइज़ के पीसेस करने कर सकते हैं। थोड़ा सा तेल लेंगे, उसको गर्म कर लेंगे। जैसे ही आपका तेल गर्म हो जाएगा उसमें डाल देंगे हम sarso dana. sarso dana की जब चटक मटक की आवाज़ आने लगेगी तो हम उसमें डाल देंगे zeera वन फोर्थ टी स्पून। और उसकी भी जब चटक मटक की आवाज़ आने लगेगी जीरा की भी, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हम इसमें डाल देंगे हल्की सी हींग और अपने करौंदे। ये रेसिपी मात्र आपके पाँच से दस मिनट में बन जाती है, बस थोड़ी सी इसके बीज निकालने की ही टाइम लगता है, बस उतना ही। करौंदे बहुत जल्दी पक जाते हैं, इसलिए इसे हम पहले डाल रहे हैं, लेकिन हम जल्दी ही अपनी मिर्ची भी डाल देंगे। हल्का सा इनको भून लेंगे, उसके बाद हम अब इसमें अपनी मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची को हमेशा ढककर ही पकाना है आपको, नहीं तो मिर्ची मैंने तीखी वाली ली है, बहुत आपकी नाक बोल जाएगी उससे, इसलिए। और अगर आप तीखी वाली मिर्ची नहीं खाते हैं तो मोटी मिर्च भी ले सकते हैं। हींग डाल दिया है मैंने वन पिंच इसमें और सबको कर दिया है अच्छे से मिक्स। ढक के थोड़ी देर के लिए इसको पका लेंगे। थोड़ी देर बाद जब आप खोल के देखेंगे तो हल्के हल्के करौंदे जो ऑलरेडी पके हुए थे ज़्यादा वो पक गए होंगे, और जो नहीं पके हुए थे थोड़े ज़्यादा उनको थोड़े पकने में टाइम लग जाएगा। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करौंदों में डाल देंगे हम अपना नमक और अपनी कटी हुई हरी मिर्च। इसमें आप Dhaniya powder डालेंगे अच्छे से, एक टीस्पून के लगभग डल जाएगा। Dhaniya powder इसमें ज़्यादा डलता है। और थोड़ा सा डालेंगे हम garm masala. अगर आप तीखी मिर्ची नहीं यूज़ कर रहे हैं, मोटी मिर्च यूज़ कर रहे हैं, तो लाल मिर्च भी आप इसमें डालेंगे हल्के से तीखेपन के लिए। लेकिन मेरी मिर्ची बहुत तीखी वाली थी तो मैंने मिर्ची को नहीं डाला है। मेरे घर में सब तीखी वाली मिर्च ही खाते हैं इसलिए। तो आप अगर मोटी मिर्च डालें तो थोड़ी सी लाल मिर्च भी ऐड कर दीजिएगा। ढक के मिर्ची को भी पकने दीजिएगा करौंदों के साथ ही। मात्र पाँच से सात मिनट में ही आपके दोनों चीज़ें तैयार हो जाएंगी। हल्का सा हल्दी पाउडर डाल दीजिए, सबको मिक्स कर दीजिए। जो हमने मसाला डाला था वो करौंदे और मिर्ची में अच्छे से लिपट जाएगा और एक अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा और मिर्ची और करौंदे थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।
यहाँ पे हमारे करौंदा मिर्ची तैयार है, लेकिन थोड़ा सा ऐसा लग रहा था कि लग गया है तो आप हल्का सा पानी का छींटा यहाँ मार सकते हैं। पानी का छींटा मार के हल्का सा ढक ढक के रखिए तो बस आपके करौंदे मिर्ची तैयार हैं। इसे आप रख सकते हैं, फ्रिज में रख दीजिए तो भी आपके पाँच से छः दिन चलते हैं, ख़राब नहीं होंगे और आप इसे इंजॉय कर सकते हैं।